मनुस क्यों व्यर्थ की बातों में उल्जा रहता है? दर के कार, भै के कार, भै किस बात का? एक ही भै है, जो लोगों को चाया की तरह पीछा कर रहा है, 24 गंटे, जाकते सोते, और भै भै यह है, कि अगर मैं व्यस्त न रहूं, उल्जा न रहूं, तो कहीं मुझे मेरे बीतर का सुन्ने न दिखाई पड़ जाए, कहीं वो अतल खाई न दिखाई पड़ जाए, और वो अतल खाई है, तो भै एकदम जूट भी नहीं, निराधार भी नहीं, अगर तुम बिलकुल अव्यस्त हो, कोई काम नहीं है, तो तुम अचानक अपने भीतर के सुन्ने कानभाव करने लगोगे, रिक्त तानभाव होगी, खाली लगोगे, तुम जल्दी से किसी काम में व्यस्त हो जाओगे, क्योंकि खाली में एहंकार मरता है, गलता है, एहंकारी को तो व्यस्त रहना ही पड़ेगा, व्यस्त रहके ही एहंकारी अपने को मान सकता है कि मैं कुछ हूँ, इसलिए लोग बड़े काम करना चाहते हैं, छोटे ही नहीं, बड़े काम करना चाहते हैं, ऐसे काम करना चाहते हैं, कि दुनिया भर को पता चल जाए कि मैंने ये किया, कि मैंने वह किया, छोटे मोटे काम में रस नहीं आता, क्यों? क्योंकि छोटे मोटे काम छोटा मोटा एहंकार ही पैदा कर सकते अब बुहारी लगाओ कि खाना बनाओ कितना बड़ा एहंकार इसमें से पैदा करोगे लेकिन प्रदानमंत्री हो जाओ राष्टपती हो जाओ तो भारी एहंकार पैदा कर सकते कि मैं कुछ विसिस्ट हूँ साथ करोर लोगों में मैं कुछ विसिस्ट हूँ तो लोग दोड़ रहे हैं भाग रहे हैं ऐसी जगे पहुंच जाना चाहते हैं जहां कुछ विसिस्ट काम में उलग जाएं अपने को भर लेना चाहते हैं मनस्विद कहते हैं कि जो आदमी जितना ही अपने भीतर की सुनिता से घबडाया होता है, उतना ही पद लोलुप हो जाता है। भीतर जो लोग हींता की गरंथी से पीडित होते हैं, वे लोग पद लोलुप हो जाते हैं। पद की दौलुप हींता का परिछेपण है। जो व्यत्ती सचमची भीतर हींता से पीडित नहीं होता, वो पद की दौल में नहीं होता। उसे करना क्या है? वो जैसा है, वैसा परमानन देते हैं। उसका आनन प्रधानमंत्री होने में नहीं है। न बहुत धने खटा कर लेने न बहुत यसस भी हो जाने उसका आनन तो वो जैसा है वैसे में ही है इसी को तो कल रजब ने कहा संतोस से दोस्ती करो संतोस से दोस्ती कौन करेगा वही कर सकता है जो अपने भीतर के सुनने के साथ राजी होने का साहस रखता हो और ये बड़े से बड़ा साहस है दुस साहस है इस जगत में और कोई साहस इतना बड़ा नहीं कि तुम खाली बैठ जाओ ध्यान में बैठने से बड़ा कोई साहस न साहस क्या है साहस तलवार उठाने में नहीं तलवार उठाने में कुछ साहस नहीं है यह जो घड़ी बर आदमी सांथ हो के बैठ गया है ना कुछ करने सुन्य होकर इसमें साहस है क्यों क्यों कि यहां जैसी जैसे भीतर उतरेगा जैसी जैसे करत्य का जगत छूटेगा विचार का जगत छूटेगा क्योंकि विचार भी सूक्ष में करत्य है वो मन का करत्य है कभी तुम सरीर का काम करते हो सरीर के काम से छूटे तो तच्छा मन का काम सुरू कर देते हैं मगर काम जारी रहता है जब दोनों काम छूट जाते हैं तो फिर क्या बचता है तुम ही नहीं बचते इसलिए मैं कहता हूँ ये साहस ध्यान में उतर के पता चलता है कि मैं कभी था ही नहीं मेरा होना भ्राम्ती थी मेरा होना एक सरा सर जूंट था मैं हूँ ही नहीं हिम्मत है इस बात को अनुभव करने की कि मैं हूँ ही नहीं और जो ऐसा जानता है कि मैं हूँ ही नहीं वही जान सकता है कि परमात्मा है तुम दोनों साथ साथ न हो सकोगे प्रेम गली अतिसा करीता में दोना समा है या तो तुम या परमात्मा तुम मिटोगे तो परमात्मा हो सकेगा तो वो जो सुन्य तुम्हारे भीतर है परमात्मा की ही आभा है उसका ही चहरा है उसके ही रूप रंग का अंग है उसी निराकार का एक भाव है तुमने पूछा है मनुस क्यों व्यर्थ की बातों में उलजा रहता है अब सार्थक बात ने रोज रोज खो जो भी कहां से सार्थक बात ही क्या है सबी बातें व्यर्थ की सुबस तो उठे अख अगल को जुखाम हो गया किसको क्या हो गया सार्थक बातें पढ़ रहे है तुम को बड़ी काम की बातें पढ़ रहे है फिर बैठके पत्नी से कुछ बात कर ली महले की गपसब फिर चले दफ्तर तुम सोचते वहां को सार्थक काम कर रहे है सार्थक क्या है इस सारे उपद्रों की सार्थकता इतनी ही है कि दो रोटी मिल जाती अब ये बड़े मजे की बात है आदमी से पूछो कि रोटी किसली कमाते है वो कहते हो जीने के लिए और उसे पूछो जीते किसली हो वो कहते है रोटी कमाने के लिए ये कौन सी सार्थक्ता हुई जीते इसलिए हैं कि रोटी कमाएं रोटी इसलिए कमाते हैं कि जीना है ये तो बड़ा वर्तल हुआ विस्यस सर्किल हुआ दुष्ट चक्र हुआ इसमें सार कहा है इसलिए जो बहुत बुद्धिमान है उनको ये बात दिखाई पढ़नी सुरू हो जाती है तो सब असार है उठे रोज सुबह चले वही रोटी कमाने सांज फिर आके सो गए सुबह फिर उठे फिर चले रोटी कमाने ऐसे ही आते जाते एक दिन समाप्त हो गए पाया क्या उपलब्धी क्या थी उम्रत्यू में भी अपने सांथ ले जा सको वही सार्थक है और जो म्रत्यू में तुम्हारे सांथ न जाए इसी तरफ पढ़ा रह जाए वो सार्थक नहीं तुम्हारा पद पढ़ा रह जाएगा धन पढ़ा रह जाएगा नाम पढ़ा रह जाएगा मित्र प्रीजन सब पड़े रह जाएंगे तुम जब जाने लगोगे अकेले उस वक्त क्या तुम ले जा सकोगे तुम्हारा बैंक बैलिंस क्या ले जा सकोगे उस वक्त ध्यान ही ले जा सकोगे बस और कुछ ने ले जा सकोगे तो ध्यान का अनुभाव एक मातर सार्थक अनुभाव है यह तो बड़ी उपदरों की बात हुई उल्टी बात हुई तुम जो भी करते हो सब व्यर्थ है वो जो कुछ घड़ियां ना करने में बीटती हैं वही सार्थक है क्योंकि वही तुम बचा के ले जा सकोगे मगर उन थोली सी गड़ियों में जो तुम सांथ हो जाते हो कुछ भी नहीं करते मौत का साक्षातकार करना होता है मौत और ध्यान बड़े एक जैसे ध्यान करने वाला रोज मौत में उतरता है रोज मरता है क्योंकि रोज मिढ जाता है भीतर सन्नाटा हो जाता है खोजने से भी नहीं पाता अपना आपा कि मैं कहां हूँ कोई आत्मा नहीं मिलती कोई भीतर नहीं मिलता सिर्फ सन्नाटा मिलता है सन्नाटा रोज गहन होता जाता है खाई रोज गहरी होती चली जाती और गिरता चला जाता है और कहीं जगे नहीं मिलती जहाँ पैर टेक के खड़ा हो जाओ यही तो मरत्यू का अनुभव है इसलिए जिसने ध्यान में बार बार मर के देख लिया जब मरत्यू आती है तो वो घबडाता नहीं के परचित है इतना ही नहीं कि रोज की जानी हुई बात ये भी उस का अनुभव है कि जितना गहरा इस सुन्य में उतरो उतने ही आनंद का विर्भाव होता है इसलिए वो म्रत्यू का स्वागत करता है अंगिकार करता है आलिंगन करता है अतिथी की तरह है महमान की तरह द्वार खोलता है कि आओ बहुत प्रतिक्षा की है तुम्हारे और जो व्यक्ति मरत्यू को स्वागत से अंगीकार कर लेता है वो मरेगा कैसे वो मर कैसे सकता है अब मैं तुमसे एक विरोधभास कहना चाहता हूँ जो मरने को तयार है जो ध्यान में मरने को तयार है उसकी मरत्यू कभी नहीं होती वो अमरत्यू का धनी हो जाता है लेकिन आदमी विर्थ की बातों में उलज़ा है नहों बाहर तो खुद इजात कर लेता है खड़ी कर लेता है जगडे जहां से कर लेता है उल्जा लेता अपने को तुम ज़रा ख्याल करो तुम्हारे जितने जगड़े जहां से हैं अगर सब हल हो जाएं तुम्हारे बैवसाय में जितनी चिंताइं हैं अगर सब हल हो जाएं अगर मैं एक जादू का डंडा उठाऊ और तुम्हारे सिर के पास फिराऊं कॉम तुम्हारी सारी चिंताइं समाप तुम मुझे माफ करोगे तुम मुझे कभी माफ नहीं करोगे तुम एक दमाग खोल के कोगे अब मैं करूं क्या सब जगड़े जहां से समाप अब मैं करूं क्या अब करने को कुछ भी नहीं बचा तुम मांगोगे हाथ जोड़के गिलगड़ाओगे कि मेरी चिंताएं मुझे वापिस दो मेरी समस्याएं मुझे वापिस दो उल्जातो रहता था, लगातो रहता था याद की रह गुजर, याद की राह गुजर जिस पर इसी सूरत से मुद्दतें बीद गई हैं तुम्हें चलते चलते खत्म हो जाए जो, दो चार कदम और चलो मोड पड़ता है जहां, दस्ति फरामोसी का जिस से आगे न कोई मैं हूँ, न कोई तुम हूँ सास थामे हैं निगाहें कि न जाने किस दम, तुम पलटाओ, गुजर जाओ, या मुण कर देखो गर्चे वाकिफ हैं निगाहें कि यह सब धोखा है गर कहीं तुम से हम आगोस हुई फिर से नजर फूट निकलेगी वहां और कोई राह गुजर फिर इसी तरह जहां होगा मुकामिल पैहम साय जुल्फ का और जुम से बाजू का सफर दूसरी बात भी जूटी है कि दिल जानता है यहां कोई मोड, कोई दस्त, कोई घात नहीं जिसके परदे में मेरा माहे रवान डूप सके तुम से चलती रहे यह राह, यूँ ही अच्छा है तुमने मुड कर भी न देखा, तो कोई बात नहीं आदमी कल्पनाय करता रहता है कोई मेरे प्रेम में पढ़ जाएगा मैं किसी के प्रेम में पढ़ जाऊंगा आज धन नहीं है, कल धन मिल जाएगा आज पद नहीं है, कल पद मिल जाएगा और फिर सोचता है, ना भी मिला तो कोई बात नहीं मगर उलजातो रहूंगा, चलता तो रहूंगा लगा तो रहूंगा, व्यस्त तो रहूंगा व्यस्तता ऐसे ही है जैसे सागर में डूपते हुए आदमी को तिनके का सहार है पकड़े रहता है तुम उस से लाग को ये तिनका है ये तुम्हे बचायगा नहीं वो कहेगा चुप रहाओ बकवास बंद करो बचायगा या नहीं बचायगा ये सवाल नहीं कम सकम ये ब्रांती तो मन को देता है कि बचरा